तो आदाब, नमस्कार, गुड इवनिंग, सत श्री अकाल। एक बार फिर आप तमाम लोगों का स्वागत है। और आज एक बड़ी खबर आई है थोड़ी देर पहले ही, करीब साढ़े छः, छः चालीस के आसपास इंडियन टाइम, कि जिसकी कोशिश लगभग पिछले दस सालों से थी, बल्कि पिछले अट्ठारह साल से, उस masood azhar को आज ग्लोबल terrorist डिक्लेयर कर दिया UN की जो संयुक्त राष्ट्र की अपनी सुरक्षा परिषद है उसने। तो ये एक बड़ी कामयाबी है। और लेकिन इसके मायने क्या हैं, ऐसा होने से क्या होगा, masood azhar का क्या होगा, उसकी सेहत पे कुछ फ़र्क पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा, भारत में आतंक ख़त्म होगा कि नहीं होगा, ये सारे सवाल, बहुत सारी चीज़ें हैं। और ये कैसे होता है, क्यों होता है, इसका मतलब क्या है, कोशिश करूँगा आज आपको मैं ये बताने की, समझाने की। जहाँ तक मुझे याद है, शायद मैंने masood azhar की कहानी आप लोगों को सुना रखी है इसी crime Tak में, तो मैं उस कहानी को रिपीट नहीं करूँगा। बस बेसिक चीज़ जो है थोड़ी बहुत। masood azhar को कायदे से हम लोगों ने ही छोड़ा था। जब कांधार हाईजैकिंग हुआ तो उससे पहले ये श्रीनगर में अरेस्ट हुआ था। श्रीनगर में जब अरेस्ट हुआ तो उसको जम्मू के जेल में रखा गया था। जम्मू के जेल में रहते हुए कई बार इसको छुड़ाने की कोशिश की गई, अलग-अलग लोगों को किडनैप किया गया, लेकिन कामयाबी नहीं मिली। और आखिरकार जब आई सी एट वन फोर जो इंडियन एयरलाइंस के प्लेन को काठमांडू से हाईजैक करके पहले दुबई और फिर कांधार ले जाया गया अफगानिस्तान में, उस वक्त तालिबान की वहाँ पे सत्ता थी, तो उसके बदले में कुछ निगोशिएशन हुई और जो terrorist छोड़े गए उनमें से एक masood azhar था। और उसके बाद से ही ये सन दो हज़ार की बात है, उसके बाद से ही वो गायब, मतलब पाकिस्तान में, और फिर उसने हिंदुस्तान के ख़िलाफ़ एक से एक आतंकवादी कार्रवाई करनी शुरू की। जो जो सबसे बड़ा, अगर मैं कहूँ, masood azhar का हिंदुस्तान के ख़िलाफ़ जो हमला था वो पार्लियामेंट अटैक था, जो तेरह दिसंबर सन दो हज़ार एक को हुआ। और चूँकि वो हमला था सीधे सीधे अपने लोकतंत्र के ऊपर, उसके बाद फिर बहुत सारे ऐसे उसने terrorist अटैक कराए। श्रीनगर में विधानसभा के बाहर हुआ या फिर पठानकोट हो, लेटेस्ट जो अभी चौदह फरवरी को पुलवामा में जो हमला हुआ उसका भी मास्टरमाइंड वही माना जाता है। तो इन सारे हमलों का करीब बीस से पच्चीस जो बड़े terrorist अटैक इंडिया में हुए हैं वो masood azhar के दिमाग की उपज थी। जैश-ए-मोहम्मद का वो सरगना है, जैश-ए-मोहम्मद जो एक संगठन है उसका, जिसके बैनर तले वो काम करता है। पाकिस्तान के बहावलपुर में उसका बेस्ड है, वहाँ रहता है, वहीं से सारी चीज़ें करता है। तो ये चीज़ें तो चलती रही। masood azhar का जब पार्लियामेंट अटैक हुआ या पठानकोट हुआ या श्रीनगर के विधानसभा के बाहर धमाके हुए जिसमें बहुत सारे लोग मारे गए, तो उस वक्त से ही कोशिश ये हो रही थी कि masood azhar को एक ग्लोबल terrorist डिक्लेयर कराया जाए।
अब किसी को ग्लोबल terrorist डिक्लेयर करने के लिए एक पूरा प्रोसीजर होता है, जो संयुक्त राष्ट्र United Nation की जो सुरक्षा परिषद है वो इसका फैसला लेती है। अब इसमें जो सुरक्षा परिषद में मेन अगर किसी को आपको लिस्टेड करना है ग्लोबल terrorist के तौर पर, तो पहले जो इसके पांच permanent member हैं, जो सुरक्षा परिषद के permanent member हैं, उनकी रजामंदी ज़रूरी है, उनकी सहमति ज़रूरी है, जिसमें चीन, फ्रांस, ब्रिटेन, रूस और अमेरिका। तो अमेरिका, चीन, फ्रांस, ब्रिटेन और रूस, ये पांच permanent member हैं संयुक्त राष्ट्र की सुरक्षा परिषद के। इसके अलावा दस जो है वो अस्थायी मेंबर होते हैं, मतलब जो परमानेंट नहीं होते हैं। तो किसी को भी करने के लिए पहले तो इन पांच मेंबर्स की रजामंदी ज़रूरी है। इनमें से अगर कोई भी एक वीटो पावर का इस्तेमाल कर लेता है तो फिर वो होता नहीं है। तो अब तक होता ये आया कि जब पार्लियामेंट अटैक हुआ उसके बाद इंडिया ने इसको वर्ल्ड फोरम पे उठाया और फिर ये मामला UN में गया। UN में इसको पूरी तरह से रखा गया। तब जैश का नाम आया था पार्लियामेंट अटैक को लेकर। तब UN की सुरक्षा परिषद ने Jaish-e-Mohammed को एक terrorist terrorist ऑर्गेनाइजेशन डिक्लेयर कर दिया 2001 में। लेकिन तमाम कोशिश के बावजूद कि भैया जैश का जो चीफ है वो तो मौलाना masood azhar है, तो उसको भी करो, पर वो नहीं किया। अब यहाँ पे एक अजीब सी सिचुएशन है कि एक आतंकवादी संगठन है, उस संगठन को तो UN मानता है कि ये terrorist ऑर्गेनाइजेशन है, लेकिन उस संगठन को जो चला रहा है, जो उसका बॉस है, जो उसका हेड है, जो उसका लीडर है, उसको आप terrorist इंटरनेशनल नहीं मान रहे हो। तो ये एक एक तरह का मजाक ही था। और जैश को 2001 में आपने दे दिया terrorist ऑर्गेनाइजेशन का दर्जा, और उस ऑर्गेनाइजेशन के चीफ को 18 साल के बाद आज 1 मई 2019 में UN की सुरक्षा परिषद ने माना कि हाँ ये ग्लोबल terrorist है। तो ये एक अजीब एक तरह का मजाक भी है। लेकिन ऐसा हुआ क्यों? जब भी होता था तो चाहे वो यूएस हो, ब्रिटेन हो, फ्रांस हो या रूस हो, ये तो हमारे सपोर्ट में रहते थे। जब भी इस masood azhar के ख़िलाफ़ हम UN पे गए इसको ग्लोबल terrorist डिक्लेयर कराने के लिए, पहली बार 2009 में इंडिया ने ये प्रस्ताव रखा था UN में, चीन ने इसके बीच में अड़ंगा लगा दिया। 2016 में पी थ्री कंट्रीज़ जो हैं, अमेरिका, फ्रांस और ब्रिटेन, इनके साथ मिलकर फिर दोबारा ये प्रस्ताव रखा, फिर चीन ने इसमें अड़ंगा लगा दिया। 2017 में फिर यही पी थ्री कंट्री के ज़रिए प्रस्ताव रखवाया गया, प्रपोजल, फिर UN में रिजेक्ट हो गया क्योंकि चीन इसके सपोर्ट में नहीं था।
लास्ट में जब पुलवामा अटैक हुआ इसी साल फोर्टीन फेब को, उसके बाद ज़ाहिर सी बात है जैश का नाम आया, मौलाना masood azhar का नाम आया, तो फिर से कोशिश हुई और इसके बाद बाकायदा फ्रांस, ब्रिटेन, अमेरिका समेत दस कंट्री ने इस प्रपोज़ल को रखा UN में कि इंडिया के पास पुख्ता सबूत है पुलवामा अटैक के पीछे जो सीआरपीएफ के काफिले पे जो हमला हुआ उसमें जैश का मोहम्मद है और ये पूरी प्लानिंग इसका मास्टरमाइंड Jaish-e-Mohammed का सरगना मौलाना masood azhar है। और चूँकि उस वक्त ग्लोबली पूरी दुनिया में इस हमले को लेकर भी सारी कंट्री जो इंडिया के साथ खड़ी थी, गुस्सा जताया था, इसकी निंदा की थी इस हमले की, तो लगा था कि इस प्रेशर में चीन जो है इस बार झुक जाएगा। मार्च में इस UN की बैठक में इस प्रपोजल को रखा गया कि masood azhar को जो है वो डिक्लेयर किया जाए एक आतंकवादी इंटरनेशनल terrorist. लेकिन जब इसकी बैठक होनी थी और फैसला लिया जाना था, उससे ठीक एक घंटा पहले मार्च में चीन ने एक टेक्निकल ग्राउंड पर इस प्रपोजल को खारिज करवा दिया। वीटो पावर का इस्तेमाल नहीं किया कि नहीं मैं इसको नहीं मानता इंटरनेशनल, बल्कि उसने एक टेक्निकल ग्राउंड किया, अभी हम इसमें बाकी चीज़ें और देखेंगे, कुछ और सबूत मिले तो इसको होल्ड पे रखें। तो मार्च में ये होल्ड पे चला गया। अब उसके बाद जाहिर सी बात है कि पूरी वर्ल्ड की जो बाकी कंट्री है टेररिज्म को लेकर जो सब लड़ने की बात करते हैं, तो उसमें चीन के इस रुख को लेकर थोड़ा गुस्सा आया, चीन के ऊपर प्रेशर डाला गया। फिर ये भी कहा गया कि भैया हमारे पास और भी रास्ते हैं इसको इंटरनेशनल terrorist डिक्लेयर करने के, तो एक तो आप ये डबल स्टैंडर्ड मत अपनाएं टेररिज्म पे। तो चीन थोड़ा प्रेशर में आया। उसके बाद चीन को अब लगा कि कैसे करें, तो अभी हाल में ही पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान चीन गए। कहते हैं कि वहाँ पे चीनी प्रेसिडेंट से उनकी मुलाकात बातचीत हुई और masood azhar को लेकर स्पेशल बात हुई। और चीन ने इमरान खान को ये क्लियर कहा कि इस बार मैं बचाऊंगा नहीं, बाकी आपके साथ मैं खड़ा हूँ, जो भी मदद होगी सब करेंगे, लेकिन UN में masood azhar के ख़िलाफ़ अगर terrorist डिक्लेयर करने के लिए कोई भी प्रपोजल जो जो उस वक्त होल्ड पे था, तो मैं उसमें कोई वीटो या अड़ंगा नहीं लगाऊंगा। और वही आज चीन ने किया, क्योंकि ऑलरेडी प्रपोजल था, होल्ड पे था उस वक्त टेक्निकल ग्राउंड पर। आज चीन ने अपना हाथ masood azhar के सर से जैसे ही हटाया, UN में ये पास हो गया और masood azhar को इंटरनेशनल terrorist डिक्लेयर कर दिया गया। 2001 में उसके ऑर्गेनाइजेशन को किया गया था, 18 साल के बाद masood azhar को। हालांकि फिर मैंने जैसा शुरू में कहा कि जो आदमी लगातार 18 सालों में पिछले हिंदुस्तान को लहूलुहान करता रहा, जिसने दर्जनों हमले किए, सैकड़ों मासूमों की जान ली, खून के आंसू रुलाए, उस आतंकवादी को इंटरनेशनल आतंकवादी बताने के लिए 18 साल लग गए। लेकिन खैर आज ये काम हो गया। अब यहाँ पे एक चैप्टर क्लोज होता है। लेकिन अब सवाल ये है कि क्या masood azhar को इंटरनेशनल terrorist जो UN की सुरक्षा परिषद में आज डिक्लेयर कर दिया गया, इससे हमें खुश होना चाहिए? और क्या अब masood azhar <clears throat> हमारे लिए कम खतरा है?
क्या वो हिंदुस्तान के ख़िलाफ़ कोई आतंकवादी साजिश नहीं रचेगा? और क्या अब उसकी पूरी जो आतंक की दुकान है बंद हो गई? <coughs> ये सारे अब सवाल आते हैं। <coughs> तो इसलिए समझना ज़रूरी है कि ग्लोबल terrorist डिक्लेयर करने के बाद होता क्या है। <coughs> दो चीज़ों से आप समझिए इसको, एक दाऊद इब्राहिम और एक हाफिज़ सईद। दाऊद इब्राहिम डी कंपनी का सीईओ, 93 ब्लास्ट का आरोपी। हाफिज़ सईद पाकिस्तान के जो दूसरा आतंकवादी संगठन सबसे खूंखार लश्कर तैयबा, उसका चीफ, मुंबई हमले का मास्टरमाइंड। इन दोनों को बाकायदा पहले से ही ग्लोबल terrorist डिक्लेयर किया हुआ है और दोनों ही ग्लोबल terrorist हैं। बल्कि हाफिज़ सईद पे तो पाँच मिलियन या पचास मिलियन डॉलर का यूएस ने इनाम भी रखा हुआ है। और कई साल हो गए, करीब दस साल से ऊपर हो गए इन, इन दोनों को ग्लोबल terrorist डिक्लेयर किए हुए। बट आप हमेशा इन दोनों की खबरें देखते रहते होंगे। हाफिज़ सईद तो एक कदम आगे बढ़कर अभी जो इमरान खान पीएम बने, जो पाकिस्तान में चुनाव हुआ वहाँ की नेशनल असेंबली के लिए, उसमें हाफिज़ सईद ने सारी असेंबली के सीट पे दो सौ पैंसठ सत्तर जो भी थी, अपने लोगों को चुनाव में खड़ा कर दिया था और वो चुनाव को जीत के पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर यानी वज़ीर आज़म बनने का ख्वाब देख रहा था। चुनाव लड़ा, ये अलग बात है कि उसके सारे लोग जो है उनकी ज़मानत ज़ब्त हो गई, पाकिस्तानी जनता ने, वहाँ के अवाम ने नकार दिया। लेकिन आप मजाक देखिए कि एक शख्स जिसको और जिसके ऑर्गेनाइजेशन को ग्लोबली terrorist का दर्जा मिला हुआ है UN जैसी बॉडी से, वो आदमी पाकिस्तान में खुलेआम घूमता है, पाकिस्तान में चुनावी रैली करता है, पाकिस्तान में चुनाव लड़वाता है और पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर बनने का सपना तक देख रहा है। तो ये सारी आज़ादी है। तो अब ये सोचिए कि जब वो इंटरनेशनल terrorist होकर ये सारी चीज़ें कर रहा है तो फिर उसका फ़ायदा क्या हुआ। नंबर दो, दाऊद इब्राहिम के बाद बारे में हमेशा खबर आती कि दाऊद कभी वहाँ ट्रैवल कर रहा है, कभी वहाँ गया है। पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी आईएसआई उसकी पूरी सुरक्षा देती है, सब कुछ करती है, वो बिज़नेस चला रहा है, रियल एस्टेट में है, गोल्ड में है, डायमंड में, बिज़नेस में है। तो जब ये दो मिसाल हमारे सामने हैं तो अब आज उसको इंटरनेशनल अगर terrorist डिक्लेयर कर दिया गया तो masood azhar के इस नए आज के जो फैसले के बाद कितना असर पड़ता है, इसका अंदाज़ा हम लोग लगा सकते हैं। अब सवाल ये है कि ग्लोबल terrorist जिसको डिक्लेयर किया जाता है उनके उनके साथ किया क्या जाता है। तो बेसिक दो तीन चीज़ें हैं। एक, जिस कंट्री में भी वो बंदा रह रहा है जिसको UN की तरफ से इंटरनेशनल या ग्लोबल या अंतर्राष्ट्रीय आतंकवादी करार दिया गया, एक तो उसकी सारी प्रॉपर्टी, संपत्ति उस मुल्क की सरकार को फ़ौरन जब्त कर लेना चाहिए।
तो ज़ब्त करेंगे। दूसरा, UN के जितने भी मेंबर कंट्री हैं पूरे वर्ल्ड में, वो उन कंट्रीज़ में ट्रैवल नहीं कर सकता, वो देश उसको वीज़ा ही नहीं देंगे। इवन जिस कंट्री में वो रह रहा है वहाँ पे भी उसके ट्रैवल पे और इधर से उधर जाने पे रोक होगा। उसकी फाइनेंशियल कोई हेल्प नहीं कर सकता, उसको आर्म्स, हथियार, उसके लाइसेंस, बाकी चीज़ें कोई किसी कीमत पे आप मुहैया नहीं करा सकते, उपलब्ध नहीं करा सकते, और उसकी हर गतिविधियों पे आपको नज़र रखनी पड़ेगी। ये होता है एक इंटरनेशनल terrorist को जब आप डिक्लेयर करते हैं तो उसके साथ ये बेसिक चीज़ें। अब हाफिज़ सईद लाहौर से लेकर इस्लामाबाद तक घूमता रहता है। दाऊद इब्राहिम के बारे में है कि कभी वो सऊदी पहुंच जाता है, कभी अफ्रीका के कंट्री में पहुंच जाता है, कोई रोक टोक नहीं है। हाफिज़ सईद के तमाम मदरसे और दूसरे प्रॉपर्टी है पाकिस्तान में, masood azhar के हैं। तो अब सवाल ये है कि उन लोगों के तो आज तक सीज़ किए गए नहीं और जो किए गए तो उनके पास भी बड़े सही तरीके हैं कि जब लश्कर था, लश्कर के नाम पे बैंड हुआ तो उन्होंने जमातुद्दावा के नाम से एक नया संगठन खोल दिया और उन्होंने कहा कि ये तो भैया नेक काम के लिए बच्चों को पढ़ाता है स्कूल, जैसे हाफिज़ सईद स्कूल चलाता है, उसकी एम्बुलेंस सेवा भी चलती है। तो अब ये भी क्या करेगा ये masood azhar, वो जैश की जगह जगह पे कुछ और कर देगा नाम, उसके बाद वो किसी और के नाम पे कर देगा, तो कहेगा इससे तो मेरा कोई लिंक नहीं है। जो प्रॉपर्टी है वो नाम किसी ऑर्गेनाइजेशन के, किसी एनजीओ के, किसी और थ्रू पे वो उधर ट्रांसफ़र कर देगा, उस प्रॉपर्टी को फिर सीज़ करने का भी कोई मतलब नहीं बचता है। फंडिंग जो आती है वो डायरेक्ट अपने नाम पे लेने की बजाय अपने गुर्गों के नाम पे ले लेगा, वहाँ से भी कोई रोक टोक नहीं। और ये सारी चीज़ें ऐसा होगा ये मैं नहीं कह रहा, ऐसा हो रहा है, क्योंकि इसके दो एग्जाम्पल हमारे सामने हैं, चाहे वो दाऊद इब्राहिम हो या फिर हाफिज़ सईद हो। तो इसका बहुत ज़्यादा कोई असर पड़ेगा मुझे बिल्कुल भी नहीं लगता। अब तीसरा यहाँ पे कि इस इंटरनेशनल terrorist डिक्लेयर करने से क्या masood azhar को उसके किए की सज़ा मिल गई? बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि उसके किए की सज़ा उसको सिर्फ कानून दे सकता है, चाहे वो पार्लियामेंट अटैक हो, चाहे श्रीनगर विधानसभा के बाहर हुआ धमाका हो, चाहे वो पुलवामा अटैक हो। भारतीय कानून की नज़र में वो एक आतंकवादी है, एक मुजरिम है, और जब तक भारत के कानून के दरवाजे तक उसको नहीं लाया जाता और यहाँ की अदालत अपना फैसला नहीं सुनाती और उसे सज़ा नहीं दी जाती, तब तक उसकी सज़ा मुकम्मल या पूरी नहीं हो सकती। तो इसलिए ज़रूरी है, या तो फिर ये है कि एक दूसरा जिस तरीके से हम सबूत देते हैं, पाकिस्तान यही काम करे अपनी अदालतों के ज़रिए और दुनिया के सामने, सिर्फ दिखाने के लिए नहीं कि कह दे हाँ जी हमने तो उसको उठा लिया है, जेल में डाल दिया, और जेल की बजाय में कहीं जेल में भी ऐश से रह रहा है और फर्जी तरीके से मुकदमा चला के और आई वॉश कर दे, ऐसा नहीं होना चाहिए। अगर वो वही करे उसके जुर्मों का हिसाब तो इंटरनेशनल मीडिया के सामने करे, दिखाए कि हाँ उसके साथ ये ये चीज़ें हो रही है। तो ये एक पहल है, बेशक इंटरनेशनल terrorist डिक्लेयर किया, एक जीत है ये, एक हमारी आप इसको कहें तो एक मतलब जो अंतर्राष्ट्रीय रिश्ते हैं जो बाकी के देशों के साथ, उस मामले में भी जीत है। लेकिन masood azhar को आज के इस UN के फैसले से उसके किए की सज़ा मिल गई है, उसके जुर्म का हिसाब हो गया, ऐसा बिल्कुल नहीं है। वो तब तक नहीं होगा जब तक कि उसको उसके किए की कानूनन सज़ा नहीं मिलती। तो ये masood azhar के आज के उसके फैसले के ऊपर था। अब इसमें दो तीन चीज़ें और हैं कि किसी को संयुक्त राष्ट्र या UN जो है, United Nation, कैसे global terrorist डिक्लेयर करता है। तो एक इसमें एक प्रपोजल होता है 1267। ये आईएसआईएस और Al Qaeda की जो एक शुरुआत में था कि इन लोगों से जुड़े हुए जो लोग थे उनको कैसे या इस ऑर्गेनाइजेशन को कैसे terrorist डिक्लेयर करें, तो ये उस लिस्टिंग में या उस लिस्ट में आते हैं। और इसी 1267 में किसी भी कंट्री को लगता है कि ये उसके ख़िलाफ़ दुश्मन है, सबूत है और ये terrorist है, तो अगर उस लिस्ट में उसका नाम आ जाता है तो फिर, और उस लिस्ट में नाम आने का मतलब ये है कि जो इसके पांच permanent member हैं, अमेरिका, रूस, ब्रिटेन, फ्रांस, चीन, अगर इनको कोई ऑब्जेक्शन नहीं होता तो वो लिस्टेड हो जाता है, और जैसे लिस्टेड होता तो फिर उसको इंटरनेशनल terrorist डिक्लेयर कर देते हैं। अब सवाल यह कि अब तक चीन masood azhar को क्यों बचाता रहा था पिछले 10 सालों से, तो उसकी एक बहुत बड़ी वजह यह है कि चीन ने पाकिस्तान में बहुत सारा इन्वेस्टमेंट कर रखा है। एक तो बाकायदा पूरा वो चीनी लोगों के लिए शहर ही बसा रहा है, बल्कि उस शहर के अंदर कहते हैं चीनी करेंसी भी चलती है, और पाकिस्तान को उसने बहुत सारे कर्ज़ दे रखे हैं, उस कर्ज़ के बदले में वो पाकिस्तान से बहुत सारे फ़ायदा उठाता है। दूसरा, उसे हमेशा चीन को ये सूट करता है कि हिंदुस्तान में शांति न रहे, उथल पुथल रहे, क्योंकि उथल पुथल रहेगा तो हिंदुस्तान उसी में उलझा रहेगा, वो अपना बाकी काम करता रहेगा। तो उसके लिए पाकिस्तान ज़रूरी है, क्योंकि पाकिस्तान के ज़रिए वो हिंदुस्तान में उथल पुथल कराता रहता है। लेकिन अब पाकिस्तान डायरेक्ट कैसे उथल पुथल करे, तो पाकिस्तान वो हाफिज़ सईद हो, masood azhar हो, दाऊद इब्राहिम हो, इनको मोहरा बनाकर उथल पुथल करवाता है। तो उसी में एक मोहरा masood azhar है। इसलिए जब जब ऐसी चीज़ें आती थी तो चीन कहता था पुख्ता सबूत दो, पुख्ता सबूत दो। इवन पुलवामा को लेकर भी था कि आप डायरेक्ट एविडेंस दो तब हम बात करेंगे। तो इसीलिए चीन का हमेशा इंटरेस्ट रहा कि हिंदुस्तान में चूँकि अगर शांति रही, सब कुछ ठीक रहा, तो फिर हिंदुस्तान चीन के लिए ख़तरा है। तो हिंदुस्तान में उथल पुथल हो, उसके लिए ज़रूरी है कि जो पाकिस्तान में बैठे हुए आतंकवादी संगठन है वो यहाँ पे कुछ इस तरीके की चीज़ें करते रहें जिसका उसे फ़ायदा हो। इसीलिए चीन ने हमेशा बैक किया masood azhar को। लेकिन इस बार चूँकि पुलवामा अटैक बहुत बड़ा अटैक था और वर्ल्ड में पूरे इसको जिस तरीके का लेकर रिएक्शन दिया गया, उससे चीन थोड़ा प्रेशर में आया और उसी प्रेशर का नतीजा है कि चीन ने आखिरी वक्त में masood azhar से अपना हाथ हटाया और अब masood azhar को इंटरनेशनल terrorist डिक्लेयर कर दिया गया। तो ये थी पूरी कहानी। अब मुझे लगता है कि आज आप लोगों के सवाल होंगे तो वो ज़रूर अब मैं लूँगा। और दीपक शुरू हो जाओ।
सर रूप एम नाम से एक आईडी है। सर वो कह रहे हैं इंटरनेशनल terrorist को जेल क्यों नहीं भेजा जाता इंटरनेशनल जेल में? इंटरनेशनल terrorist बोल देने से क्या फ़र्क पड़ जाएगा?
रूप एम का सवाल है कि इंटरनेशनल terrorist को जेल क्यों नहीं भेजा जाता।
एम।
मैंने आपको बताया कि इसके जो जो क्लाउज हैं वो ये हैं कि आपको जैसी इंटरनेशनल terrorist डिक्लेयर किया जाता है, जिस कंट्री में वो है उस कंट्री में वो की सरकार जो है वहाँ की, उसकी जिम्मेदारी है कि उसके सारे प्रॉपर्टी के, उसके मूवमेंट पे, इन सारी चीज़ों पे रोक लगाए। गिरफ्तार क्यों नहीं किया जाता? अब यहाँ पे एक चीज़ आपको थोड़ा सा समझना होगा। आम तौर पे जितने भी ये केस होते हैं UN में किसी को इंटरनेशनल terrorist डिक्लेयर कराने के लिए, वो हमेशा जिस जिसको लेकर ये डिक्लेयर कराना होता है वो किसी और कंट्री में होता है। जैसे सपोज किसी इंडियन को इंडिया UN में जाके ये नहीं कहेगा कि आप इसको इंटरनेशनल terrorist डिक्लेयर करो, वो इंडिया में ही है और इंडियन सिटीज़न भी है, नहीं कह सकता। अब इसकी वजह बताता हूँ। वजह यह है कि वो इंडिया में है, इंडिया में ही रह रहा है और आपको लगता है आपके लिए ख़तरनाक है, तो आप खुद उसको पकड़ के सज़ा क्यों नहीं देते, आप इंटरनेशनल लेवल पे क्यों आ रहे हो? तो इसका मतलब है फिर यहाँ पे बहुत सारी नाकामी खुलती है कि यार हम कैपेबल नहीं है, हमारी फोर्सेस कैपेबल नहीं है, हमारी पुलिस कैपेबल नहीं है। तो एक तो ये नहीं, तो हमेशा जो इस तरह के केसेस आते हैं वो सारे वो होते हैं जो दूसरे मुल्क में हैं और वहाँ से बैठ के हमारे मुल्क को, हमारे देश को नुकसान पहुँचा रहे हैं। तो अब जाहिर सी बात है कि ये बेस्ट एग्जांपल ले लीजिए आप इसी masood azhar का। ये पाकिस्तानी सिटीज़न है, पाकिस्तान में रहता है, लेकिन नुकसान हिंदुस्तान को पहुंचाता है, नुकसान हमें पहुंचा रहा है। इसलिए हम अब हमारा जो कानून है, जो हमारा ज्यूरिसडिक्शन है, वो पाकिस्तान में नहीं चलता। पाकिस्तान एक अलग मुल्क है, वहाँ के कानून अलग है, वहाँ की पुलिस अलग है, वहाँ का सब कुछ अलग है, तो हमारे हमारी बाउंड्री के अंदर है। तो अब उस मुल्क में उस जो गुनहगार उसको कैसे सज़ा दिलाए, तो उसके लिए प्लेटफॉर्म है, UN जैसी बॉडी है, तो इसलिए हम उसको कहते हैं। लेकिन अब पाकिस्तान ये है कि बहुत ईमानदारी से काम करे तब वो उसको जेल में डाल दे। कई बार प्रेशर होता कुछ कुछ दिनों के लिए, हाफिज़ सईद जैसे लोगों को भी जेल में डाला है, लेकिन वो उसे गिरफ़्तार नहीं करते हैं क्योंकि वो उसके लिए उतना ज़्यादा मतलब स्ट्रिक्ट नहीं होते हैं जितना कि जिस मुल्क को ज़्यादा नुकसान पहुंचा वो होती है।
सर अमर जुगार जी कह रहे हैं कि सर इंटरनेशनल terrorist को यूएनओ के permanent member मिलके कंबाइन ऑपरेशन करके क्यों नहीं मार देते?
कौन है?
सर अमर जुगार।
अच्छा, अमर जुगार साहब, इनका ये है कि UN के परमानेंट जो मेंबर हैं, मतलब मुझे लगता है वो पांच, अमेरिका, रूस, ब्रिटेन, फ्रांस, चीन, ये ऐसे लोगों को कंबाइंड मिलके मार ही क्यों नहीं देते? देखिए फिर वही वाली बात आ जाएगा, एक तरफ UN है, एक तरफ फिर ह्यूमन राइट्स भी है, जहाँ पे ऐसी चीज़ों की इजाज़त नहीं है। तो कानून के हिसाब से हर जुर्म और हर मुजरिम का के लिए सज़ा है, फ़ैसला है। तो एक सभ्य मुल्क, एक सभ्य देश और एक दुनिया जो है वो इसी रास्ते पे चलती है। ऐसे पकड़ के मारने का कहीं पे परमिशन नहीं है।
सर सुभाषिश मेहंदी जी, पेड क्वेश्चन है इनका। सर UN के खुद के क्या क्या पावर्स हैं ग्लोबल टेररिस्ट डिक्लेयर करने के बाद?
सुभाषिश मेहंदी साहब, UN के पावर ये हैं कि अगर उनके इस जो जो उसमें लिखा हुआ है कानून में कि जैसे आपने इंटरनेशनल या ग्लोबल टेररिस्ट डिक्लेयर किया तो वो UN के किसी भी मेंबर कंट्रीज़ में नहीं जाएगा, वहाँ वो कंट्रीज़ को वीज़ा नहीं देगी। दुनिया के किसी भी मुल्क में उसकी अगर प्रॉपर्टी है वो सीज़ कर ली जाएगी, तो ये UN कराएगा। इसके अलावा उसकी आज़ादी पे रोक होगी कि वो ज़्यादा मूव ना कर सके। तो ये चीज़ें जो है UN इसको मॉनिटर करती है और देखती है, और बाकायदा जहाँ जहाँ लगता है कि कोई कंट्री अगर इसको फॉलो नहीं कर रही है तो वो उसके ख़िलाफ़ बाकी चीज़ें भी करती है। और फिर तो बहुत सारे ऐसे पावर भी हैं, सैंक्शन से लेके मॉनिटरी से लेके बाकी चीज़ें, तो वो सारी चीज़ें होती हैं।
सर आफ्ताब अंसारी जी पूछ रहे हैं कि आपके मुताबिक आपको क्या लगता है जो कांधार हाईजेक में हमने छोड़ा था इसे, वो सब इंडिया की सबसे बड़ी गलती होगी?
आफ्ताब अंसारी साहब, इस पे लेके बहुत सारी बहस हुई है कि कांधार हाईजैकिंग के दौरान जो हम लोगों ने छोड़ा था वो बहुत बड़ी गलती थी। दोनों पहलू हैं, चूँकि मैं उस वक्त मैं सात दिन तक लगातार इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे ही था। हर वक्त ये था कि आज ये लोग छूटेंगे, आज छूटेंगे, और वो जो फैमिली थी मैं उन्हीं के साथ दिन भर रहता था, लगभग हर दिन चौदह सोलह घंटे। तो उनकी जो चेहरे पे जो डर, दहशत और वो सारी चीज़ें थी, किसी का इकलौता बेटा था, किसी की बेटी थी, किसी के माँ बाप थे उस वहाँ पे बंधक बने हुए, और वो वो भी कम नहीं, डेढ़ सौ के आसपास। तो उनके नज़रिए से देखें तो ये लगता था कि बस कुछ भी हो जाए, ये सब सही सलामत लौट आए, इनका बच्चा आ जाए, इनकी बेटी लौट आए, इनके माँ बाप लौट आए, इसका भाई आ जाए, उसकी बहन आ जाए। तो उसको लाने के लिए सरकार को जो भी कोशिश करनी चाहिए थी, मुझे लगता है कि उस वक्त उस मौके पे जो इन masood azhar जैसे लोगों को छोड़ के और इन लोगों की जान बचाएगी, कहीं ना कहीं मैं उस वक्त के गवर्नमेंट के, मतलब मेरी अपनी ये पर्सनल राय है कि मैं सपोर्ट में हूँ। और क्यों, उसकी वजह शायद आप लोग दूर से बैठ के उस उतना ना समझें, क्योंकि मैं लगातार जो छः सात दिन इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे था और उनके बीच में था, तो उनके दर्द को बहुत ज़्यादा महसूस किया था। और मुझे आज भी वो दिन याद है, इकतीस दिसंबर को ये लोग लौटे थे जब वो रिलीज़ किए गए थे, छोड़े, उनको छोड़ा गया था, और उस दिन भी मैं वहीं था। और वो इकतीस दिसंबर आमतौर पे न्यू ईयर का जश्न मनाया जाता है, और उस दिन लगा था कि हाँ अगले दिन वाकई न्यू ईयर है। और मुझे आज भी वो याद है, इंडियन एक्सप्रेस की फर्स्ट जनवरी को हेडलाइन थी, हैप्पी न्यू ईयर, और वो जो फैमिली लौटी थी उन सब की फ़ोटो थी नीचे। तो मुझे लगता है कि वो उस वो मौके के हिसाब से इसको किसी तरह से आप देखें, लेकिन इतने लोगों की जान बचाना भी सरकार की जिम्मेदारी थी, ज़रूरी थी। तो जो बेहतर लगा उस वक्त शायद इसीलिए ऐसा फैसला लिया गया।
सर, masood azhar के ग्लोबल टेररिस्ट घोषित होने के बाद क्या पाकिस्तान को आइसोलेट किया जा सकता है UN में, जैसे इसको घोषित किया गया है? और क्या जितने भी संगठन हैं जैसे एफएटीएफ है, उसके फाइनेंशियली उसको ब्लॉक कर सकते हैं, blacklist कर सकते हैं कई सारे देश?
masood azhar के ग्लोबल terrorist डिक्लेयर किए जाने के बाद पाकिस्तान प्रेशर में तो आएगा, उसकी वजह बता रहा हूँ, बाकी चीज़ें कुछ बदलनी नहीं बदलनी वो अलग बात है, लेकिन एक मुल्क एक मुल्क के अंदर तीन तीन आपके UN की तरफ से ग्लोबल terrorist डिक्लेयर किए हुए लोग बैठे हुए हैं, खुलेआम हैं, ये भी नहीं कि छुपे हुए हैं पाकिस्तान के। हम जैसे दाऊद के बारे में चलिए, पाकिस्तान का हमेशा स्टैंड है कि वो हमारे पास नहीं है, हमारे यहाँ नहीं रहता है, और इसलिए दाऊद के कभी कोई पाकिस्तान में कोई ऐसी तस्वीर या वीडियो सामने नहीं आया, हालांकि उसके पता है, उसके टेलीफोन नंबर सबको पता है, इवन हम लोगों को पता है, लेकिन वो ओपन में कभी नहीं आया। लेकिन चाहे वो सैयद सलाउद्दीन हो या फिर आपके हाफिज़ सईद हो या फिर masood azhar हो, ये तो ओपनली घूमते हैं, इनके तो पाकिस्तानी चैनल पर इंटरव्यू भी चलते हैं, इंटरव्यू भी देते हैं, अखबारों में इनकी खबरें छपती हैं, तस्वीरें छपती हैं। masood azhar तो अपना एक अखबार भी निकलता है पाकिस्तान से, आ, कौन सा कलाम करके अखबार है वो। तो तीन तीन आपके पास ग्लोबली terrorist आपके मुल्क में है, तो प्रेशर तो आएगा, और जाहिर सी बात है पाकिस्तान को उस हिसाब से UN के इस रेजोल्यूशन के हिसाब से एक्शन भी लेना पड़ेगा। नहीं लिया तो फिर इंटरनेशनल फोरम पे पाकिस्तान की और ज़्यादा किरकिरी होगी।
सर, आदित्य जैन जी का पूछना है कि सर आज जैसे नक्सली हमले में चौदह जवान शहीद हो गए थे, तो क्या भारत उन पर सर्जिकल स्ट्राइक क्यों नहीं करता जैसे विदेश में जाके करता है?
आदित्य जैन जी, थोड़ा सा एक मसला है यहाँ पे, देखिए, एक देश के बाहर के दुश्मनों से लड़ना और देश के अंदर के अपने लोगों से लड़ना, ये जो नक्सल पूरा आंदोलन है, जाहिर सी बात है ये नक्सली जो हैं वो अपने ही लोग हैं, लेकिन जिस तरीके की वो हरकतें करते हैं उसके लिए कहीं पे भी, क्योंकि वायलेंस के लिए किसी भी सोसाइटी में कोई जगह नहीं होती है, ना होनी चाहिए, और जिस तरीके से हमारे फोर्सेस को लगातार निशाना बनाते हैं, तो सर्जिकल स्ट्राइक की यहाँ पे ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे ज़रूरत है एक पूरे प्लानिंग की, ऑपरेशन की, और इस नक्सल मूवमेंट को ख़त्म करने की, और इससे जो लोग जुड़े हुए हैं उनको ब्रेन वॉश करके वापस समाज की मुख्य धारा में लाने की। तो उसके लिए कोशिशें चल रही हैं, लेकिन मुझे लगता है जिस हिसाब से कोशिश होनी चाहिए, जिस लेवल पे कोशिश होनी चाहिए, शायद वैसा नहीं है। और हम लोग एक्चुअली नक्सल मूवमेंट को लेके बहुत ज़्यादा सीरियस भी नहीं है। जब जब ऐसा होता है रोते पीटते हैं, फिर भूल जाते हैं, जबकि ये बहुत पहले कहा गया कि आने वाले वक्त में ये एक बड़ा सिरदर्द होने वाला है। तो इसलिए ज़रूरी है कि इस पूरे मूवमेंट को गहराई में देखा जाए और इससे निपटने का पूरा इंतज़ाम होना चाहिए, और वो सरकार का काम है, उसको कोशिश करनी चाहिए।
सर, एक जनरलाइज सवाल है कि अगर masood azhar ग्लोबल terrorist हो गया है तो क्या अगर भारतीय वायुसेना या कोई भी भारतीय फौज आके उसको मार देती है तो क्या गुनाह होगा? और वो कौन से कारण है या किस कारण की वजह से पाकिस्तान हमें masood azhar नहीं सौंप रहा है?
एक ग्लोबल टेररिस्ट डिक्लेयर कर दिया गया है, उसके बाद क्या हमारी फोर्सेस जाकर घुस के पाकिस्तान में मार देती है, वो क्राइम होगा, गुनाह होगा, ये सवाल है। ये यहाँ पे एक क्राइम होगा। वो कैसे होगा? अगर ये इस्टेब्लिश हो जाता है कि हमारी फोर्सेस, चाहे एयरफोर्स हो, चाहे नेवी हो, चाहे पैदल सेना हो, अगर ये साबित हो कि हमने एलओसी या अपने बॉर्डर को क्रॉस करके उनके बॉर्डर में गए, उनकी ज़मीन पर गए और वहाँ जाके इस तरीके की कार्रवाई की है, तो फिर ये वॉर की कैटेगरी में आ जाता है। खामोशी से आप मार सकते हैं, जैसे सर्जिकल स्ट्राइक क्यों कहा जाता है, क्योंकि हमने किया, लेकिन हमने मतलब ये भी कहा कि ये जो एलओसी का एरिया है जो वहाँ पे किया, पाकिस्तान की जो बॉर्डर के जो हमारे इंटरनेशनली रूल्स रेगुलेशन है उसको तोड़ा नहीं है, पाकिस्तान की आम जनता पे हमला नहीं किया है, तो ये सारी चीज़ें हैं। तो आप छुप के तो कर सकते हैं, ओपनली आप जाकर अगर सपोज़ मान लीजिए कि वो लाहौर में है और हमारी एयरफोर्स लाहौर में घुस के और उस तय ठिकाने को ढूंढती है जहाँ masood azhar और बम गिरा के चली आती है, तो हमें फिर ये क्लेम बताना कि हमारी फोर्स एयरफोर्स लाहौर तक गई और उसने बम गिराया मार के चलाया, तो फिर वो वायु सीमा का भी उल्लंघन माना जाएगा और दो देश की जो हद है उसको लेके भी माना जाएगा। तो उसको लेके फिर इंटरनेशनल कोर्ट कोर्ट में और UN में वहाँ पे फिर बहुत सारी मुश्किलें आएंगी। तो आप ओपनली नहीं कर सकते।
सर वो क्या सर वो क्या कारण है कि भारत अब तक UN में अपनी परमानेंट सीट ले नहीं पाया है?
बहुत ज़माने से कोशिश हो रही थी भारत के लिए UN में परमानेंट सीट की, लेकिन वही है कि इसमें कई देश जो हैं हमारे, जैसे इसमें भी चीन बीच में आ जाता है और भी कुछ अलग अलग वक्तों पे, जैसे कोई कई मुल्क अपने दोस्त होते हैं आज आने वाले में फिर उनके सुर बदल जाते हैं। जब हम लोगों ने न्यूक्लियर टेस्ट किया था तब भी बहुत सारे मुल्क जो हमारे दोस्त थे वो थोड़े से बिदक गए थे। तो कई चीज़ें हैं, लेकिन मुझे लगता है कि इंडिया जैसी ताकत को और इंडिया जिस तरीके से बढ़ रहा है और इंडिया की जो पिछले आप 20-25 साल के बाद की आबादी से लेके एजुकेशन के फील्ड में, बाकी फील्ड में आप तरक्की वरक्की देखें तो ज़्यादा दिन दूर नहीं है जब हम लोग UN में परमानेंट इसके मेंबर ना हो। मुझे ऐसा नहीं लगता, बिल्कुल होंगे।
सर जो आपने कहा कि हम घुस के नहीं मार सकते उसे, तो फिर सर एक सवाल है सनी जी का, सर अमेरिका ने ओसामा को कैसे मारा फिर?
सनी जी बिल्कुल घुस के नहीं मार सकते हैं, लेकिन अमेरिका ने ओसामा को कैसे मारा इसके बारे में आज भी कागज़ पे क्लेम नहीं किया जाता है कि हमारे फोर्सेस गई, हमारी चौपर गए, हमने ऐसे किया, हमने वैसे किया। जब ये ऑपरेशन हुआ था तब किसी को बताया नहीं गया था, ना पाकिस्तान की अथॉरिटी को ये पता था। इवन जो एबटाबाद है वहाँ पे पाकिस्तान की आर्मी का बेस है, वो पूरा एबटाबाद में वहाँ पे रिटायर्ड जो आर्मी के लोग हैं वो रहते हैं, उनका घर है, लेकिन उस वक्त किसी को बताया नहीं गया। बाद में अमेरिका ने जो अलग अलग चीज़ों से क्लेम किया गया और फिर बताया गया, तो उसकी दो वजह थी। एक, ओसामा बिन लादेन 9/11 का गुनहगार था, अमेरिका उसको किसी कीमत पे ढूंढना चाहता था, 10 साल लगा दिए उसने।
और पूरी दुनिया में उसके ऊपर इनाम था। तो यहाँ पे पाकिस्तान की कमज़ोरी ये आ गई कि चूँकि उसने लादेन को मारा और लादेन को उस जगह पे मारा कि जो वो पाकिस्तान में, तो एक जिसको पूरी दुनिया ढूंढ रही है वो terrorist आपके घर में दो तीन साल से छुपा हुआ है, और वो भी ऐसी जगह पे जहाँ पे आपका सबसे सेफ़ एरिया है, एबटाबाद। तो पाकिस्तान की यहाँ पे हालत ये हो गई थी कि वो ना निगलते बन रहा था ना उगलते बन रहा था। अगर वो ये कहे कि आपने घुस के मेरे सरहद का उल्लंघन किया तो फिर ये है कि उसके ऊपर आएगा कि तुमने ओसामा बिन लादेन को पनाह कैसे दे रखी थी, तो पाकिस्तान यहाँ भी फंस रहा था। इसलिए पाक, अब पाकिस्तान जैसे ही कहे कि हाँ अमेरिकन फ़ौज आई और उसने हमारे उसमें करके और चली गई, तो उसको बताना पड़ेगा क्यों आई, तो बताएगा कि ओसामा बिन लादेन को मारने, तो क्या मारा, बोलेगा हाँ मारा, तो इसका मतलब ओसामा बिन लादेन एबटाबाद पाकिस्तान में था, यहाँ पे पाकिस्तान आगे फंस जाएगा। इसलिए पाकिस्तान यह है उल्लंघन की श्रेणी में, पर पाकिस्तान ने किसी फोरम पे आज तक यूएस के खिलाफ कंप्लेंट नहीं की, की है कि यूएस ने हमारी हवाई सीमा का और इसका उल्लंघन किया। क्यों? ये क्लेम करते ही पाकिस्तान फंस जाती है। तो पाकिस्तान की अपनी कमज़ोरी और कमी थी जिसकी वजह से उसने कभी यूएस के ख़िलाफ़ कोई एक्शन नहीं लिया, ना कोई कंप्लेंट की। और यही सी चीज़ दूसरी जगह पे जब मैंने अभी शुरू में बताया कि हम घुस के तो मार सकते हैं, लेकिन जैसे ही हम क्लेम करेंगे कि हम लाहौर तक हमारी एयरफोर्स चली गई थी, तो वो फिर इंटरनेशनल लेवल पे अलग अलग फोरम पे बहुत सारी दिक्कतें पैदा करती हैं।
सर अनिमेश यादव जी का सवाल है कि सर आतंकवादी अपने आप को लड़ाके क्यों कहते हैं और वो काले झंडे का उपयोग क्यों करते हैं उसमें ज़्यादातर?
आतंकवादी हमेशा देखिए लड़ाके क्यों कहते हैं, जो भी ये लोग काम करते हैं उनको लगता है कि वही सही है, और इसीलिए वो लड़ाके, मुजाहिदीन, ये सारे नाम यूज़ करते हैं, क्योंकि उनकी नज़र में वो गलत नहीं कर रहे हैं। उनका ब्रेन वॉश इसी तरह किया जाता है, उनको ट्रेंड इसी तरह से किया जाता है। और दूसरा ये जो आमतौर पे जो आईएस का और इसका जो झंडा है उस पर कायदे से कलमा लिखा होता है, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह, लेकिन वो उस ब्लैक अलग अलग मुल्कों में जो इस तरह के झंडे हैं उनके कुछ में वाइट में ब्लैक पे होता है, लेकिन जो आईएसआईएस का है उसमें जैसे वो पूरा ही ब्लैक होता है, बगदादी के लिबास भी ब्लैक है, ब्लैक है। तो ये एक पुरानी कोई हिस्ट्री है, इतिहास है, जिसकी वजह से इस कलर का चुनाव चलता आ रहा है।
सर इमरान खान जी एक हैं, वो कई बार उन्होंने क्वेश्चन पूछा है, सर क्या पुलवामा अटैक में हमारे यहाँ के लोगों की साजिश थी? ऐसे ऑडियो सामने आए थे।
आ, इमरान साहब बीच में एक ऐसे ऑडियो आए थे, मुझे मालूम है, लेकिन वो फेक था और उसमें कुछ बातचीत भी दिखाई गई थी कि प्लानिंग हो रही है वो, लेकिन वो सारे, बल्कि हम लोगों की भी फैक्ट्स जो चेक टीम है उसने भी चेक किया था, उसके कोई सिर पैर नहीं थे।
सही
और वो जो हुआ था पुलवामा में अटैक वो वाकई हुआ था, और जो इसके पीछे थे वो इसमें कोई डाउट नहीं है कि जैश के लोग थे।
सर गौरव शाह जी का सवाल है, सर क्या masood azhar को भारत कभी भी कहीं और मार सकता है? अगर मार देता है तो क्या उसे अमेरिका को जवाब देना पड़ेगा?
देखिए गौरव साहब, बिल्कुल किसी को जवाब नहीं देना पड़ेगा। मैंने जैसे कह रहा हूँ कि अगर प्लानिंग के तहत खामोशी से हमने कहीं घुस के मार दिया तो बस यही चीज़ होगा कि हम उस वक्त क्लेम नहीं करेंगे तो नाम ही नहीं आएगा। लेकिन आ, मारना जो है वो ऐसा नहीं है कि कोशिश ना हो रही हो, ये ये सारी चीज़ें बड़ी गुप्त चलती रहती हैं, ये इसमें सीक्रेसी ऐसे ऑपरेशन में मेंटेन की जाती है, तो कोशिश तो लगातार चलती है, जब मौका मिल गया तो कहीं ना कहीं वो मार दिया जाएगा। लेकिन उसको लेके फिर उस वक्त क्लेम करना जो है, क्योंकि फिर बहुत सारी जैसे मैंने आपको बताया चीज़ें बीच में आती हैं तो वो नहीं होती। लेकिन हाँ, क्लेम करने का भी रास्ता है, ऐसी जगह उसको मारने का दिखाएं जहाँ पे कोई ज़्यादा डिस्प्यूट ही ना हो, तो वो भी पॉसिबल है।
सर, शम्स के जी का सवाल है, इंडिया को ज़्यादा खुश नहीं होना चाहिए, कुछ भी नहीं होगा, दाऊद भी ग्लोबल टेररिस्ट है, उसको वापस नहीं ला पाए, अब इसको कैसे लाएंगे?
देखिए, मैंने ये शुरुआत में ही कहा था कि ये एक जीत है कि उसको ग्लोबल टेररिस्ट डिक्लेयर किया गया है, लेकिन इस ग्लोबल टेररिस्ट को डिक्लेयर करने से क्या फ़र्क पड़ेगा masood azhar पे और क्या उसके ऑर्गेनाइजेशन पे और क्या वो हिंदुस्तान के ख़िलाफ़ जो उसका लगातार चलता रहता है कुछ ना कुछ कितना रुकेगा। क्योंकि इसका एग्जाम्पल मैं वही दो चीज़ें बार बार कह रहा हूँ कि दाऊद इब्राहिम और हमारे पास हाफिज़ सईद का एग्जाम्पल पहले से है। लेकिन ये है कि कहीं ना कहीं पाकिस्तान के ऊपर थोड़ा प्रेशर होगा, क्योंकि अब उसके पास उसकी गोद में एक नहीं दो नहीं तीन तीन ग्लोबल टेररिस्ट बैठे हुए हैं, तो अगर इनकी तादाद बढ़ती रही तो फिर पाकिस्तान के ऊपर जाहिर सी बात है प्रेशर तो आएगा ही।
सर, निशांत जी का सवाल है कि सर ऐसे तो इंडिया भी दाऊद को मार सकता है, क्योंकि पाकिस्तान कभी ये नहीं कहता कि दाऊद उसके यहाँ है।
देखिए, फिर बात वही है निशान साहब, ये जितने हम लोग सवाल है ना कि ये मार सकते हैं, वहाँ मार सकते हैं, वहाँ घुस सकते हैं, ये सब हवाई बातें असल में हो जाती हैं। मारना होगा जब मार दिया जाएगा। ये चीज़ें एक तो बता के कभी भी कोई, अब जैसे पूछें कि अच्छा हमारी सरकार क्यों नहीं कोशिश कर रही है इन लोगों को मारने की, तो हमें आपको क्या पता, हो सकता है गवर्नमेंट कोशिश कर रही है लेकिन कामयाबी कभी नहीं मिली। तो ये चीज़ें बड़ी इसको गुप्त रखी जाती हैं, इसके ऊपर ना बातें होती हैं, ना बताई जाती हैं, ना इस ऑपरेशन की डिटेल सामने आती है। बट कोशिश होती ये भी ज़रूरी नहीं है। मैं तो ये भी आपसे कह रहा हूँ कि दाऊद को, हाफिज़ सईद को या फिर masood azhar को मारने के लिए पाकिस्तान में हमारे फोर्स भेजने की भी ज़रूरत नहीं है, हमारे एजेंट को भी भेजने की ज़रूरत नहीं है। बड़ा सिंपल सा, पाकिस्तान में ही लोकल पाकिस्तानी लोगों को हायर करते हैं, उनको आप पैसे दें, सुपारी दें, जो एक क्राइम के केसेस में अक्सर होता है, और वही ठिकाने लगा दें। अब ये है कि ऐसा भी नहीं हुआ होगा, ये भी मैं नहीं मानूंगा, ये भी ट्राई किया गया होगा। और जनरली ऐसी चीज़ें हर मुल्क एक दूसरे के में अपने जो दुश्मन छुपे होते हैं उनके लिए करते हैं। तो कोई भी एक पाकिस्तानी अगर उसको एक बड़ी अमाउंट का लालच दें कि तुमको हम पचास करोड़ रुपए देंगे, तुम जाओ masood azhar को मार दो, तो जाहिर सी बात है वो तो अपनी पूरी ताकत से लग जाएगा। तो अब लेकिन ये है कि उसी हिसाब से वो लोग भी अपनी सिक्योरिटी और अपने बाकी बचाव के लिए काम करते हैं, तो कोशिश चलती रहती है। लेकिन ये कहना कि उसको मार दें उसको मार दें, ये जब तक काम हो ना जाए तब तक सिर्फ हवाई बातें रह जाती हैं।
सर, दिवेश जी का सवाल है कि सर आप जैसे जो लोग मीडिया में रहते हैं वो मिलिट्री से जो कोई चीज़ इन्फॉर्मेशन आती है आप उसको कैसे छांट छांटते हैं कि क्या दिखाना चाहिए क्या नहीं दिखाना चाहिए?
दिवेश जी देखिए, डिफेंस रिपोर्टिंग में एक बड़ी बेसिक, उसकी तो एक ट्रेनिंग भी होती है। वॉर, जैसे वॉर आप करने गए तो ट्रेनिंग होती है, डिफेंस की होती है। जो भी ऐसी इन्फॉर्मेशन, ऐसी चीज़ें जो आपके राष्ट्रहित में नहीं है, जो नेशनल इंटरेस्ट में नहीं है, जिससे हमारी सुरक्षा को ख़तरा हो सकता है, जिस इन्फॉर्मेशन से दुश्मनों को फ़ायदा हो सकता है, वो चीज़ें नहीं दिखानी चाहिए, वो चीज़ें सामने लानी नहीं चाहिए। इसके अलावा बाकी कुछ भी है, अगर उसमें करप्शन है तो करप्शन दिखाएं, अगर क्राइम हुआ है तो आप क्राइम दिखाएं। आर्मी में और इसमें बहुत सारे ऐसे क्राइम की स्टोरीज़ आए हैं। बल्कि आज इत्तेफाक की बात यह कि masood azhar अगर ये डिक्लेयर ना होता तो मैं आज बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी आपको सुनाने वाला था कि एक मेजर को एक कर्नल की वाइफ से प्यार हो जाता है। अब दोनों को शादी करनी अड़चन बहुत है और उसमें मेजर को मरना था, तभी ये शादी मुमकिन थी। अब आप ये सोचें कि मर के शादी कैसे कर सकता है, तो ये पूरी कहानी थी, तो आज हुई नहीं, लेकिन मैं आपको कल सुनाऊंगा।
सर कई लोग सोच रहे हैं या समझ रहे हैं कि China इसके पीछे उसका कोई हाथ हो गया, कोई छिपा हुआ एजेंडा होगा जो अभी खुल के नहीं बता रहा, आने वाले वक्त में बताएगा। तो इस पर आपकी क्या राय है?
देखिए, सोच की कोई सीमा नहीं होती, इसलिए बहुत सारे लोग की ये सोच है कि उसका एजेंडा होगा, बिल्कुल हो सकता है। आ, पर यह भी हो सकता है कि चीन दबाव में हो, ये भी हो सकता है कि कुछ पाकिस्तान के साथ नई डील हुई हो, क्योंकि आमतौर पे जब ऐसी चीज़ें होती हैं तो कोई एक कैरेक्टर, एक masood azhar या एक दाऊद या एक हाफिज़ सईद, किसी के लिए तब तक ही काम का होता है जब तक कि वो काम का हो, वरना तो जो सरकार उसको प्रोटेक्शन देती है एक दिन वही उसको मार के फेंक देती है। और ऐसे कई एग्जाम्पल इस दुनिया में हुए हैं। तो हो सकता है इससे बड़ी कोई डील हुई है चीन और पाकिस्तान में, इसलिए masood azhar को थोड़ा साइड कर दिया गया।
सर दिवेश जी को पूछ रहे हैं कि सर आपने जो जो कहा वो ठीक है, लेकिन जो फाइनल कॉल कौन लेता है, आर्मी या आप लोग?
नहीं देवेश जी, इसमें फाइनल कॉल, एक तो पहली चीज़ यहाँ पे आर्मी वही चीज़ देती है जो उसे मालूम है कि जितना देना है। एक दस लाइन की अगर इंफॉर्मेशन है तो उसमें से कितनी लाइन देनी है, पहला तो आर्मी है, क्योंकि आर्मी की सेफ्टी और आर्मी की जो बाकी चीज़ें हैं, सुरक्षा, वो उसका ख्याल रखेंगे, तो वो जितनी इन्फॉर्मेशन उनको लगता है वो उतनी शेयर करते हैं, उससे ज़्यादा नहीं।
सर रूट जैन और कई लोगों का सवाल है कि सर प्रॉक्सी वार क्यों इतना सपोर्ट करता है पाकिस्तान और China? जैसे आज जो हमला हुआ है महाराष्ट्र में, वो क्या प्रॉक्सी वार है? और जो नक्सली जो अटैक हुआ है उस पर तो कुछ बताइए सर, जो आज हुआ है।
आह, देखिए, China का मैंने आपको शुरू में बता दिया कि इंडिया में कभी शांति अगर रहे तो China के लिए नुकसानदेह है, इसलिए वो ये सारी चीज़ें करता है पाकिस्तान के साथ मिलकर। और पाकिस्तान सबसे ईजी है उसके लिए कि पाकिस्तान से मिलकर वो हिंदुस्तान में उथल पुथल करवाए ऐसे ही लोगों से, चाहे masood azhar हो, हाफिज़ सईद हो, दाऊद इब्राहिम हो। नक्सली के ऊपर मैंने आपको पूरी एक कहानी सुनाई थी, और ये बीच बीच में इस तरीके की चीज़ें वो लैंड माइंस के ज़रिए घात लगाकर जंगल में जो ट्रूप्स गुजर रहा है, पुलिस वाले गुजर रहे हैं, सीआरपीएफ के लोग गुजर रहे हैं, सीआईएसएफ के लोगों का काफिला जा रहा है, उन पे अटैक करते हैं और मारते हैं, और वही चीज़ें चल रही हैं लगातार।
सर शम्सबी के जी कह रहे हैं कि sir Kim Jong Un, I S I S, Dawood and Masood Azhar, ये सब आपके लगते हैं फेवरेट है कि आप इस पे आपने वारदात की कई कहानियाँ बनाई हैं।
शमसी, मैं बताऊं कि इन सब चीज़ों के बारे में जैसे आप कई बार आप तो आप लोग पकड़ लेते होंगे, मैं डेट्स या बाकी नाम वाम नोट करके लाता हूँ कायदे से, तो ये जितने आपने कैरेक्टर के नाम लिए इसको सुनाने के लिए मुझे किसी डेट पेपर की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। आ, इतना सब कुछ इतने टाइम तक इनके बारे में कर दिया और इतना कुछ लिख दिया और इतने शोज़ बना दिए कि अब मुझे लगता है कि बस ये सब कुछ रटा हुआ है।
तो बहुत सारे ऐसे कैरेक्टर हैं जिनके बारे में मतलब बोलने के लिए कुछ पढ़ने की भी ज़रूरत नहीं है। और मेरे लिए उस दिन थोड़ा ज़्यादा ईजी भी हो जाता है, थोड़ा और ज़्यादा रिलैक्स रहता हूँ कि चलो कुछ देखना नहीं है, कुछ तारीख नहीं देखनी, नाम नहीं देखना, जगह के बारे में नहीं सोचना, आ, वो सब ऐसे ही लगता है कि बस फिंगर टिप पे है।
सर, पाकिस्तान को छोड़ दिया जाए तो वो कौन सा दूसरा देश है जहाँ पे ऐसे आतंकवादी या UN मानता हो वहाँ पे आतंकवादी रहते हैं?
पाकिस्तान को छोड़ दें तो बहुत सारे हैं। इराक का तो आपका ही है, आपके सीरिया, अफ़गानिस्तान, सोमालिया, नाइजीरिया, बल्कि तो ये हालत है कि देखिए श्रीलंका जिसके बारे में हम सोच नहीं सकते, एक मालदीव के बारे में कि वहाँ पे आईएसआईएस के बहुत सारे फॉलोअर्स हैं, तो उधर आप इंडोनेशिया चले जाइए, बाली में भी ये सब कुछ हो चुका है, बांग्लादेश तक में आईएसआईएस के लोग अटैक कर चुके हैं, पाकिस्तान तो है ही है। तो कितने मुल्क का नाम लूँ, अभी तक तो मैंने ऐसी दस बारह तो आपको यूँ ही सुना दिया, और न जाने कितने हैं।
सर, क्या कुलभूषण जाधव पर पाकिस्तान अब कहर बन के टूटेगा?
नहीं, ऐसा नहीं, कुलभूषण जाधव का केस इंटरनेशनल कोर्ट में है, ऐसी कोई पाकिस्तान की बपौती नहीं है कि इस फैसले से वो कहर बन के टूट जाए, बिल्कुल नहीं। उसका जो भी होगा इंटरनेशनल कोर्ट में अभी मामला है वैसे ही होगा। तो आज इतना ही। कल मैंने आपको बताया कि आज कहानी कुछ और सुनानी थी, लेकिन ये ब्रेकिंग स्टोरी आ गई तो मुझे लगा कि आपको थोड़ा बताना भी चाहिए और इस इंटरनेशनल terrorist का मतलब क्या है ये भी जितनी मेरी समझ है उतनी आपको भी समझाना चाहिए। बाकी हो सकता है बहुत सारी जानकारी मेरे पास ना हो, आप लोगों के पास हो तो शेयर कीजिएगा, मेल लिखिएगा।
कई लोग बोको हराम की भी सुनना चाहते हैं।
बोको हराम की भी चलिए मैं आपको स्टोरी सुनाऊंगा, वो भी एक बड़ी ख़तरनाक, एक तरह से बड़ी क्रूर टाइप के हैं वो, तो उसकी भी सुनाता हूँ आपको। तो अपने जो भी इस बारे में और आपके पास जानकारी है ज़रूर लिखिएगा मेल, अपने सुझाव, अपनी शिकायतें, अपनी तारीफ़ें सब कुछ भेजिए। अच्छे रहिए, खुश रहिए और कल मुलाकात होगी आपसे। कल की जो कहानी है वो मैंने आपको बताया कि एक मेजर और एक कर्नल की बड़ी अजीब कहानी है, तो कल अगर कुछ और ऐसी ब्रेकिंग नहीं आई तो वही कहानी आपको सुनाऊंगा। तब तक।